ये व्हाट्सअप गाइस कैसे आप सभी लोग? Welcome back to another game play video तो गाइस आज हम लोग दोबारा से खेलने जा रहे हैं माइनक्राफ्ट तो जैसे कि आप सभी लोग को याद होगा कि लास्ट एपिसोड में गाइस मैंने अपने कासल के पीछे एक बहुत बड़ा टाउन हॉल बनाया था अपने विलेजर्स के लिए, ताकि उनको भी रहने के लिए कुछ पर्सनल स्पेस मिल जाए। तो अभी ना फ़िलहाल देखो, ये जो टाउन हॉल है ना, मैंने इसे डेकोरेट करके काफ़ी ज़्यादा बढ़िया कर दिया है। फ्रंट साइड पे गाइस मैंने काफ़ी सारे लैंटर्न लगा दिए हैं ग्रास लगा दिया है लीव्स लगा दिए है फ्लावर्स लगा दिए हैं, और अब जो इसकी लुक है ना, पहले से काफ़ी ज़्यादा बढ़िया हो गई है। और टॉप साइड पर ना गाइस मैंने एक थोड़ा चिमनी टाइप बना दिया है और उसके ऊपर ना मैंने कैंप फायर रख दिया है ताकि थोड़ा बहुत स्मोक वहाँ पर नज़र आ जाए। तो गाइस आज की वाली जो वीडियो है ना, बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग होने वाली है क्योंकि मैं अपने सभी विलेजर्स को इस टाउन हॉल के अंदर मूव करवाने वाला हूँ। बट उससे पहले ना गाइस हम लोग यहाँ पर उनके लिए एक अंडरग्राउंड रूम बना देंगे बेसमेंट में, ताकि वो लोग जब रात हो जाए ना तो वहाँ पर जाकर आराम से सो जाए। और ये वाला जो गेट है ना गाइस मैं इसे ओपन कर दूँगा और यहाँ पर ना दो गोलेम को लगाकर लीड से साइड में बाँध देंगे ताकि कोई भी मॉब इस टाउन हॉल के अंदर एंटर ना कर पाए। तो फ़िलहाल काम अपने पास बहुत ज़्यादा है। मैं पता है क्या सोच रहा हूँ कि यार मेरे को ना कुछ फार्म भी बनाने पड़ेंगे। सबसे पहले तो पोटैटो फार्म, क्योंकि अभी ना सीन कुछ ऐसा है कि जो विलेजर्स थे ना मेरे, उसमें से काफ़ी सारे विलेजर्स मारे जा चुके हैं। तीन चार विलेजर्स और बचे हैं। ये देख रहे हो गोलेम की हालत क्या हो चुकी है, क्योंकि सीन होता है ना इस साइड पर मॉब्स स्पॉन होते हैं और अंदर आकर भाई इन लोग को मारते हैं। इतने सारे विलेजर्स हुआ करते थे, तीन ही बचे हैं, बट कोई नहीं, इन तीनों को मूव कराएँगे, इनकी ब्रीडिंग व्रीडिंग सब करवा के इनकी पूरी एकदम हेल्थ वेल्थ बढ़वा देंगे। बट हाँ गाइस, काम स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक कमाल की चीज़ दिखाना चाहता हूँ। टाउन हॉल में तो काफ़ी सारे चेंजेस करे ही थे, लेकिन कासल में भी बहुत सारे चेंजेस हो चुके हैं। तो मैं आपको टॉप से व्यू दिखाता हूँ वो कैसे दिख रहे हैं। उसके बाद हम लोग फटाफट से अपने जो तीन चार काम है उसे कंप्लीट करते हैं। तो लेट्स गो गाइस, ये देखो जो मैंने पहले रास्ते बनाए थे ना, इस टाइम पर वो रास्ते पूरे के पूरे चेंज हो गए हैं, क्योंकि आ, मैंने ना थोड़ी सी फुटपाथ वाली थीम दे दी है, तो लुक पहले से काफ़ी ज़्यादा बढ़िया हो गई है। बाकी अपने पास इस टाइम पर देखो भाई छः छः पांडा हो चुके हैं, इनको भी खाना खिलाना है अभी। यहाँ पर जो भी खाना मिलता है ना भाई, इनको खिला खिला के मैं इनका पेट भर देता हूँ। ये देखो कितने सारे बैम्बू हैं, और अभी इनको मिल चुका है, ये ऑटोमेटिकली खाने लग जाते हैं क्या। तो गाइस देखो शायद से ना थोड़े बहुत बैम्बूज उनके ऊपर ही जाकर गिर गए थे, उन्होंने सीधा खाना शुरू कर दिए। बट कोई नहीं, मैं खिलाऊंगा तो शायद से जल्दी ब्रीडिंग करेंगे। भाई साहब दो पांडा मैं लाया था और अभी ये छह पांडा हो चुके हैं, जगह भी नहीं। ये देखो एक छोटा पांडा और आ गया, दो दो छोटे पांडा आ गए। लेट्स गो गाइस, पता नहीं कितने पांडा भी होने वाले हैं। इनके लिए भी पीछे मैं फॉरेस्ट बना दूंगा जहां पर ये लोग को पर्सनल स्पेस मिल जाएगा। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल यहाँ पर मैंने अपने सभी पांडा को भोजन करवा दिया है। और ये वाला जो पांडा आप देख पा रहे हो ना भाई, ये अभी छोटा सा था, इसको पूरा एक स्टैक खिला दिया मैंने बैम्बू का, और अभी ये बड़ा हो चुका है। बाकी यहाँ पर बैम्बू उगते रहते हैं और मैं इनको खिलाते रहता हूँ। तो भाई मेरे को ना बिल्कुल भी विश्वास नहीं हो रहा है कि इतने रेयर एनिमल मेरे पास भाई इतने ज़्यादा हो रखे हैं, मैं क्या बताऊँ भाई, काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रहे हैं। तो चलो कोई नहीं, अभी फिलहाल इनको खाना खिला दिया, मैं भी खाना खाता हूँ। और फटाफट से गाइस चलते हैं सबसे पहले बेसमेंट में रूम बनाने, उसके बाद हम लोग बनाने वाले हैं पोटैटो फार्म, फिर उसके बाद हम लोग जाने वाले हैं सारे के सारे टेबल लेने। टेबल से मेरा मतलब ये कि जितने भी टाइप के वर्क स्टेशन होते हैं ना, जिससे हमें अलग अलग टाइप के VILLAGERS मिलते हैं, तो मैं सारे टाइप के वर्क स्टेशन इस टाउन हॉल के अंदर रखने वाला हूँ। तो वो मेरे को ढूंढ ढूंढ के लाने पड़ेंगे टेबल। वैसे क्राफ्ट भी हो सकते हैं, बट मेरे को ऐसा लगता है हाँ नहीं क्राफ्ट हो तो जाएंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है, तो हम लोग क्राफ्ट कर लेंगे, ढूंढने नहीं जाएंगे। तो चलो यार अभी जल्दी से हम लोग बेसमेंट बनाते हैं। बट बेसमेंट में कहाँ से बनाऊँ, हाँ इस साइड से बनाते हैं, ये जगह एकदम मतलब पता नहीं चलेगी। तो यहाँ पर हम लोग एंट्रेंस दे देंगे। इधर अभी मैं ब्लॉक तोड़ता हूँ और मेरे को ना एकदम मेजर करके बनानी है, तो यहाँ पर मैं पहले ना इस तरीके से डर्ट हटा देता हूँ। तो ठीक है, तो एक बार हम लोग सामने चलते हैं, एकदम बराबर मैं बनाना चाह रहा हूँ, इसीलिए पहले एक ब्लॉक यहाँ पर, अभी यहाँ पर भी हम लोग डर्ट से खोद देते हैं। अभी आपको समझ नहीं आ रहा होगा कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, बट अभी समझ आ जाएगा। ये देखो अभी इन दोनों को ना हम लोग कनेक्ट कर देंगे ताकि जो बेसमेंट का रूम बने वो एकदम टाउन हॉल के बराबर रहे। तो ओके गाइस देखो इस तरफ भी मैंने डिग करा था, उस तरफ भी डिग करा था, अभी दोनों साइड आपस में कनेक्ट हो चुकी है। अभी जल्दी से हम लोग बाहर निकलते हैं, नहीं यार अभी कोई दिक्कत नहीं। अब बस स्क्वायर में ना हमें यहाँ पर माइनिंग करनी है। तो गाइस इसको ना मैं बस पांच ब्लॉक नीचे खोदने वाला हूँ। तो एक हो चुका है, दो तीन चार पांच, ठीक है। तो भाई फटाफट से हम लोग यहाँ पर इस सेम टू सेम आगे की तरफ में भी करते हैं। तो ओके गाइस जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो, अभी ना फिलहाल मैंने इधर ना माइन करके स्क्वायर में एक पतली सी गली बना लिया है ताकि मुझे अंदाजा हो जाए कि मुझे कितने ब्लॉक्स तोड़ने हैं। तो ये जो आप देख पा रहे हो ना, बस मुझे इसके आगे आगे के ब्लॉक्स तोड़ने हैं। और अभी फिलहाल मैंने ना हेस्ट लेकर आ गया हूँ मैं अपने बीकन से, तो भी मेरे को लगता नहीं है कि मेरे को बिल्कुल भी टाइम लगने वाला है। तो फटाफट से ना गाइस इसको तोड़ के इसको चूरा कर डालते हैं। वैसे गाइस यार सच्ची में हेस्ट को लेकर तोड़ना ना बहुत ज्यादा आसान है। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल मैंने अपने VILLAGERS के लिए बेसमेंट में एक बढ़िया सा रूम रेडी कर दिया है। और अभी ना फिलहाल बस मुझे यहाँ पर ना कुछ स्टोन ब्रिक्स लगा कर लाने हैं। तो फटाफट से हम लोग चलते हैं सीधा अपने स्टोन एक्सपी फार्म पर और वहां से जितना भी स्टोन है सारा लेकर आते हैं। और इस तरीके से तो भैया ऊपर आने में वो ज़्यादा ही टाइम लग गया। ओ ओ ओ मेरे पड़ेगी, एक सेकंड रुक जाओ, इसकी ऐसी की तैसी। भाई साहब एक तो ना यहाँ पर मैंने ना एकदम बढ़िया तरीके से ये अपना हेस्ट लगा रखा था और इतनी तेज मैं ब्रिक्स तोड़ता गया ना, मेरे को पता ही नहीं चला भाई साहब। तो गाइस यार देखो एक क्रीपर ने अपने टाउन हॉल की पूरी की पूरी लुक का नाश पीट दिया। तो अब ना मैं अपने टाउन हॉल के आसपास ना गोलेम, कैट एंड डॉग्स एकदम भर के लगाने वाला हूं, क्योंकि जितने भी ज़ॉम्बीज हैं उनको गोलेम कूट कूट के पटकेगा और जितने भी स्केलेटन्स हैं उनको डॉग भगा देगा और बाकी जितने भी क्रीपर्स हैं वो तो भाई साहब कैट को देख के जो उनकी हवा खराब होती है मैं क्या बताऊं। तो बिना फिलहाल जल्दी से हम लोग चलते हैं अपने स्टोन एक्सपी फार्म पर, एक्सपी फार्म नहीं स्टोन फार्म पर। तो भी जल्दी से चलते हैं हम लोग नीचे। इसके अंदर अभी भी काफी सारा स्टोन पड़ा हुआ है, मुझे पता है ये खराब हो रखा है, इसको स्टार्ट करना है, बट अभी जरूरत नहीं है यार, अपने पास अभी स्टोन की कमी है ही नहीं। जब स्टोन की कमी पड़ेगी तो मैं इसे ठीक करूंगा, बस ड्यू पर रिपेयर करना ज़्यादा काम नहीं है। तो उसके अंदर काफ़ी सारा स्टोन है और मैंने यहाँ पर आने से पहले फालतू का सामान फेंका नहीं था, बट अभी मैं फेंक देता हूँ। और जितना भी स्टोन है ना गाइस सारा कलेक्ट करते हैं। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल यहाँ से मैंने काफ़ी सारा स्टोन कलेक्ट कर लिया। अभी जल्दी से हम लोग चलते हैं अपने कासल में और फटाफट से बना लेते हैं सीधा स्टोन ब्रिक्स और स्टोन ब्रिक्स स्लैब्स, ताकि हम लोग अपना जो बेसमेंट में रूम बनाया ना उसको मैं एकदम बढ़िया तरीके से बना पाऊँ। और यार मुझे ना काफ़ी सारी शीप्स भी चाहिए होगी क्योंकि उनसे वूल मिलेगा और वूल से वैसे बेड मेरे पास हैं काफ़ी सारे ऑलरेडी बेड पड़े हुए हैं।
तो भी जल्दी से ना गाइस हम लोग यहाँ पर क्राफ्ट करते हैं सबसे पहले तो जितना भी स्टोन ब्रिक्स है सारा का सारा। तो चलो गाइस अभी ना फ़िलहाल यहाँ पर मैंने काफ़ी सारा स्टोन ब्रिक्स क्राफ्ट कर लिया है। अभी जल्दी से हम लोग ना थोड़ा बहुत स्टोन ब्रिक्स स्लैब भी बना लेते हैं और मेरे पास ना इस टाइम पर बिल्कुल जगह ही नहीं है कि मैं उसको उठा के रख पाऊँ। तो ये जो बैम्बूज है इसको यहाँ रखते हैं, कोल यहाँ रख देता हूँ और अब कलेक्ट करते हैं। वैसे हाँ यार, इतना स्टोन ब्रिक्स स्लैब बहुत रहेगा। मैं कुछ ज़्यादा ही कलेक्ट कर रहा हूँ बेमतलब। अभी फटाफट से गाइस हमें यहाँ से निकलना पड़ेगा। बाकी अपनी जो पिकेक्स है ना, भाई उसकी हेल्थ बहुत ज़्यादा कम हो गई है। इसलिए मुझे ना यहाँ पर इन मॉब्स को मारना पड़ेगा ताकि मैं अपनी पिकेक्स की हेल्थ बढ़ाऊँ भाई धीरे धीरे। ओके चलो कोई नहीं, रात में जब मॉब्स आएँगे ना, उसको मार के मैं पिकेक्स की हेल्थ बढ़ा लूँगा। बाकी यार ये देखो, ये तो मैं आपको दिखाना ही भूल गया था। इस टाइम पर मैंने काफ़ी सारे सी लैंटर्न यूज़ कर लिए हैं जो कि मैं लेकर आया था। बट अभी भी और भी काफ़ी सारे सी लैंटर्न है जो कि मुझे अपने कासल में लगाने हैं। तो चलो गाइस अभी ना फटाफट से चलते हैं हम लोग अपने विलेजर्स के सीक्रेट रूम में। सीक्रेट रूम नहीं मतलब बेसमेंट वाले रूम में। और अभी फटाफट से ना गाइस हम लोग यहाँ पर फिनिशिंग का काम करना स्टार्ट कर देते हैं। तो मुझे बस ज़्यादा कुछ नहीं करना। वैसे जो इनका रूम है ना, इतना ज़्यादा मैं ऊँचा बनाऊँगा नहीं। तो बस मैं ब्रिक्स जो है यहीं तक लगाने वाला हूँ। तो उसके बाद हम लोग इसका टॉप कवर करने के लिए ना यहाँ पर स्लैब्स लगा देंगे, ठीक है? मतलब कुछ इस टाइप से मैं इसे ऊपर से भी कवर कर दूँगा। तो ये कुछ ऐसे लुक आने वाले और ये मेरे को तोड़ना पड़ेगा, ठीक है? तो बस इसको पूरा कंप्लीट करते हैं। और जो कॉर्न पहले ना गाइस मैं काम करता हूँ कॉर्नर बना लेता हूँ, उसके बाद ये तो अपना बनते ही रहेगा। तो कॉर्नर बनाने में को ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो ओके गाइस जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो, अभी ना फ़िलहाल यहाँ पर मैंने चारों तरफ़ से ना इस पूरी की पूरी वॉल को कंप्लीट कर दिया है। और अपना जो काम है गाइस वो भी पूरा कंप्लीट हो चुका है ऑलमोस्ट बस ये वाली जो साइड है, ये रह रही थी। तो भी फटाफट से गाइस हम लोग यहाँ पर भी लगाते हैं। और लेट्स गो गाइस अभी, अरे भाई साहब, एक सेकंड अपना फ़िलहाल काम यहाँ पर पूरा कंप्लीट हो चुका है। टॉप वाली जो साइड थी मैंने उसे कवर कर दिया है। अब बस मुझे यहाँ पर लगाना है ताकि जो इसकी छत है वो भी पूरी ढक जाए। तो चलो गाइस फाइनली यहाँ पर मैंने पूरी की पूरी जो छत है उसको भी कवर कर डाला है। अब बस ये जो नीचे का बेस है ना, ये रह रहा है। तो मेरा मन नहीं कर रहा है इसको कवर करने का। वैसे हाँ इसको कर देते हैं यहाँ पर ना, इसको कवर करने के लिए मैं ये वाले जो ब्रिक्स है इसको भी यूज़ करूँगा। तो चलो गाइस अभी ना फटाफट से हम लोग ना यहाँ पर इसको भी तोड़ डाल देते हैं, क्योंकि अगर मैं डायरेक्टली लगा दूँगा ना तो जो रूम है वो कुछ ज़्यादा ही छोटा हो जाएगा। तो इसलिए पहले यहाँ पर ये वाला जो एरिया है ना, इसको मैं तोड़ देता हूँ। बाकी तो आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो हेस्ट के थ्रू कितनी तेज यहाँ पर टूट रहे हैं। और सबसे बेस्ट तरीका तो भैया ये है तोड़ने का, बस एक बार क्राउच कर लो ताकि कोई दूसरी लेयर के ब्लॉक्स ना टूटे और इस तरीके से बस हथियार चलाते जाओ। तो चलो गाइस फाइनली 60 सेकंड के अंदर मैंने 60 से भी ज़्यादा कोबल स्टोन तोड़ डाले हैं। तो लेट्स गो अभी फटाफट से हम लोग यहाँ पर नॉर्मल स्टोन ब्रिक्स लगाना शुरू कर देते हैं। और अभी मेरे पास ना स्टोन ब्रिक्स थोड़े से कम है तो मैं और लेकर आ जाऊँगा, वो कोई दिक्कत की बात नहीं है। बट हाँ जहाँ पर कमी पड़ेगी वहाँ पर हम लोग स्लैब्स लगा देंगे। तो चलो गाइस फाइनली यहाँ पर जो नीचे का बेस है वो भी मैंने पूरा का पूरा कंप्लीट कर दिया है। थोड़ी बहुत ब्रिक्स की कमी मेरे को पड़ गई थी, बट यहाँ पर जो स्टोन ब्रिक्स है उसको मैंने स्लैब में कन्वर्ट करके पूरा का पूरा जो बेस है वो कंप्लीट कर डाला। अभी फ़िलहाल इसकी जो लुक है काफ़ी ज़्यादा अजीब लग रही है, वो इसलिए क्योंकि पूरे के पूरे जो ब्लॉक है ना वो एकदम सेम हो गए। तो यहाँ के जो दो लेयर के ब्लॉक्स है ना उसको मैं बाद में चेंज कर दूँगा। अभी फ़िलहाल अपना इतना काम हो चुका है, जल्दी से ना गाइस हम लोग ऊपर चलते हैं। बाकी अभी ना एक दिक्कत की बात है कि अपनी पिकेक्स की ना गाइस आप लोग ने एक बार हेल्थ देखो कितनी ज़्यादा कम हो चुकी है। तो सीन कुछ ऐसा है कि अपनी जो पिकेक्स है ना गाइस वो एकदम बस टूटने वाली हालत में हो रही है और अभी बस मेरे को ना उसे रिपेयर करवाना पड़ेगा। बाकी यार एक सेकेंड, मैंने थोड़ा सा ना रास्ता पहले बना लेना चाहिए था, वरना ऊपर नीचे आने में दिक्कत होगी। और अभी ना गाइस मैं इधर स्टेयर्स ही लगाने वाला हूँ। बस एक बारी पहले मैं ऊपर चल लूँ। क्राफ्टिंग टेबल से गाइस ये जो बचे कुछ स्टोन ब्रिक्स है ना, इसको भी हम लोग स्टेयर्स में कन्वर्ट करके लाते हैं, फिर आगे का काम करते हैं। अपने पास स्टोन ब्रिक्स की बिल्कुल भी कमी नहीं है, क्योंकि आप लोगों ने देखा ही अपने पास स्टोन कितना ज़्यादा भरा पड़ा है। अभी फटाफट से गाइस हम लोग बनाते हैं स्टोन ब्रिक्स के स्टेयर्स। तो स्टोन ब्रिक्स ये मेरे मेरे पास तो कुछ इस टाइप से हमें इसे रखना होगा। एक मिनट हाँ ठीक है। तो यहाँ पर जितने भी है सारे मैं रख देता हूँ। तो गाइस बैग में ना बिल्कुल भी जगह नहीं हो रही है। एक काम करता हूँ, यहाँ पर ना पहले तो इसको डालता हूँ, थोड़ा बहुत कोल पड़ा हुआ है, इसी को लगा देते हैं, ये अपना सीधा पकते रहेगा और अपने बाद बाद में काम भी आ जाएगा। तो चलो गाइस अभी ना फ़िलहाल मैंने काफ़ी सारा फालतू का सामान अपनी इन्वेंट्री से बाहर निकाल दिया है। अभी फटाफट से हम लोग अपने टाउन हॉल के अंदर चलते हैं और इस टाइम पर ये टाउन हॉल नहीं, ये एक एक्सपी फार्म बना पड़ा है। भाई साहब यहाँ पर मॉब्स पे मॉब्स स्पॉन हो जा रहे हैं। अभी फटाफट से बस मेरे को यहाँ पर स्टेयर्स लगानी है और अपना जो काम है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो स्टेयर्स एकदम डायरेक्ट ले आऊँगा तो थोड़ी अजीब लगेगी, साइड से लाते हैं। तो ये वाला ब्लॉक मैं तोड़ देता हूँ। तो अपनी स्टेयर्स यहाँ से आएगी और मुझे इसको रिपेयर कराना पड़ेगा, अपनी पिकेक्स का इस टूटने वाली है। मेरे को पूरी फील आ रही है कि मेरे को ध्यान नहीं रहेगा और ये टूट जाएगी और अपना बहुत नुकसान हो जाएगा। बट हाँ ध्यान रख के ही काम करना पड़ेगा। तो एक स्लैब हम लोग यहाँ पर लगाते हैं ताकि अपनी स्टेयर जो है वो प्रॉपरली उधर लग जाए। फिर उसके बाद मुझे डर्ट ब्लॉक को नीचे लगाना पड़ेगा और यहाँ पर ना गाइस मैं पहले ना थोड़ा बहुत स्पेस बना लेता हूँ ताकि मैं अच्छे से क्राफ्टिंग कर पाऊँ। इधर एक टॉर्च भी लगाते हैं, ठीक है। तो अभी एकदम परफेक्टली समझ आ रहा है। तो पहले हम लोग यहाँ पर रखते हैं डर्ट ब्लॉक, इसको हटा देता हूँ। भाई साहब एक तो हेस्ट लगा हुआ है, एक ब्लॉक तोड़ रहा हूँ, दो दो तीन तीन ब्लॉक टूट जा रहे हैं, ठीक है। तो भी अपनी स्टेयर एकदम प्रॉपरली इधर लग जाएगी। तो एक ब्लॉक यहाँ पर, दूसरा यहाँ पे, देन तीसरा यहाँ पे। ओके लेट्स गो. एकदम बढ़िया तरीके से तुम्हारे भाई ने एंट्रेंस बना दिया है। इसको एकदम नीचे तक लेकर चलते हैं। थोड़ी बहुत डर्ट गाइस मैं यहाँ से और कलेक्ट कर लेता हूँ। ओ तेरी भाई मैं सीधा नीचे ही आ गया। तो हाँ वैसे ही मेरे को नीचे ही आना था। तो ओके गाइस अभी ना फिलहाल मैंने टाउन हॉल से बेसमेंट तक की एक बढ़िया सी स्टेयर बना लिया है ताकि जो VILLAGERS हैं वो आराम से नीचे जा पाए। इसके अगल बगल मैंने थोड़ी बहुत डर्ट और लगा दिया है जिससे इसकी लुक काफी ज्यादा खराब हो गई है। तो यहाँ पर हम लोग इन ब्लॉक्स को बाद में चेंज कर देंगे। अभी फिलहाल मेरे पास काफी सारी स्टेयर्स बची हुई है तो उसको मैं उल्टा कर करके लगाता हूँ ताकि ये ना एकदम अजीब से नहीं लगेंगे। देखो अब आ रही है ना इसमें एकदम बढ़िया लुक, पहले थोड़े बहुत अजीब से लग रहे थे बट अभी गाइज ये एकदम परफेक्ट हो चुके हैं। अब जो VILLAGERS हैं यूँ अपना ऊपर चले जाएँगे दिन में काम करने के लिए और रात में सोने के लिए नीचे आ जाएँगे। तो गेट तो ठीक करना ही है और VILLAGERS को भी मूव कराना है, बट उससे पहले गाइज मैं ना सारे के सारे वर्क स्टेशन क्राफ्ट करने वाला हूँ। तो जहां तक मुझे पता है टोटल, अ, ग्यारह टाइप के वर्क स्टेशन होते हैं। तो भी फटाफट से देखते हैं अपने पास कौन कौन से हैं। तो, अ, पहला देखता हूँ यहाँ पर, ये अपना हो गया स्मिथिंग टेबल, एक दो तीन चार अ, पाँच। अपने पास सिर्फ और सिर्फ गाइस पांच टाइप के ही वर्क स्टेशन है जहां तक मुझे लग रहा है। तो मेरे को भी छह टाइप के वर्क स्टेशन और बनाने हैं। For example barrel, smoker, stone cutter, brewing stand. तो अभी चल कर देखते हैं इनमें से कितने हम लोग क्राफ्ट कर सकते हैं और कितने हमें किसी न किसी विलेज से ढूंढ के लाने पड़ेंगे। अब जहां तक मुझे लग रहा है ब्रूइंग स्टैंड तो हमारे पास पड़ा हुआ है, तो ओके, तो ये देखो ब्रूइंग स्टैंड तो पड़ा हुआ है, तो ये तो मैं ले जाकर लगा दूंगा। अभी बाकी मैं देखता हूँ लूम, हाँ एक लूम भी होता है, वो मेरे को याद नहीं है कि क्या यूज होता है, बट हम लोग उसे क्राफ्ट कर सकते हैं। तो लूम तो क्राफ्ट हो गया ईजिली।
दो क्राफ्ट कर लेता हूँ, क्या पता कि ज़्यादा ही काम का हो। तो लूम हो गया, स्मोकर देखते हैं। स्मोकर जहाँ तक मुझे पता है कि नहीं कर सकते। ओके, स्मोकर भी हो जाएगा। इसके लिए हमें बस डार्क ओक वुड चाहिए और फर्नेस चाहिए, तो वो तो ईजिली मिल जाएगा। डार्क ओक वुड मेरे पास पड़ा हुआ था जहाँ तक, नहीं यार मैंने यूज़ कर दिया था सारे का सारे, मैंने स्टेयर बना ली थी, तो वो भी हम लोग फटाफट से बनाते हैं। एक मिनट, पहले मैं उसके लिए मेरे को कॉबल स्टोन चाहिए ना, तो कॉबल स्टोन मुझे यहाँ से मिल जाएगा। कॉबल स्टोन से हम लोग बनाते हैं फर्नेस, फिर डार्क ओक लोग लेकर आते हैं ताकि हम लोग स्मोकर बना पाएँ। और स्टोन कटर किस चीज़ से बनता था, एक मिनट, यहाँ पर स्टोन कटर शायद से मेरे को लगता है। ओके, तो स्टोन कटर बनाने के लिए हमें तीन स्टोन चाहिए और एक आयरन चाहिए। तो तीन स्टोन तो मुझे इजीली मिल जाएगा। जो मेरा वाला क्राफ्टिंग टेबल है ना गाइस, उसके अंदर इस टाइम पर स्टोन ही बन रहे हैं। तो भी फटाफट से हम लोग चलते हैं, तो देखते हैं कि क्या मैं स्टोन कटर क्राफ्ट कर सकता हूँ। और गाइस एक हमें स्टोन कटर भी चाहिए होगा, जिसको बनाने के लिए हमें तीन स्टोन चाहिए और एक आयरन इंगट चाहिए। तो अभी फटाफट से चलते हैं हम लोग उस वाले फर्नेस में। मैंने काफी सारे स्टोन पकने के लिए रखे थे, मीन्स कॉबल स्टोन डाल दिए थे और कोल से वो मतलब कुक हो रहे थे। तो भी फटाफट से हम लोग चल कर देखते हैं कि वो कुक हुए या फिर नहीं हुए। तो चलो गाइस, अभी ना फिलहाल यहाँ पर से मैंने काफी सारा स्टोन कलेक्ट कर लिया है। अभी जल्दी से हम लोग ना एक स्टोन कटर बना लेते हैं, तो इस तरीके से वो बन जाता है। तो लेट्स गो, स्टोन कटर भी हमारे पास हो चुका है। फर्नेस अपने पास है, इससे हमें स्मोकर बनाना है। इसके चारों तरफ हमें बस एक मतलब कि डार्क ओक लॉग रखना पड़ेगा। तो फटाफट से गाइस वो भी लेकर आते हैं। लूम भी बन चुका है, मतलब भाई अपने पास समझ लो ए टू जेड सामान होते जा रहा है। तो जितने भी टाइप के गाइस ये टेबल्स है ना, आज सारे के सारे मैं बना डालूंगा, ताकि अपने पास ना गाइस हर टाइप का विलेजर हो। बाकी यार डार्क ओक जहां तक मुझे याद है मुझे उस साइड पर मिल जाएगा। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल मैं अपने कासल की बैक साइड पर आ चुका हूँ। और यार इधर तो सच्ची में काफी सारा डार्क ओक लोग है, तो फटाफट से यहाँ पर हम लोग सारा का सारा कलेक्ट कर लेते हैं। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल यहाँ पर से मैंने थोड़ा बहुत डार्क ओक लोग कलेक्ट कर लिया है। और ये ना गाइस अपने दो जगह पर काम आने वाला है। पहला तो इससे अपना वो जो चीज हम बनाने जा रहे हैं स्मोकर, वो भी बन जाएगी। और साथ ही जो विलेजर ने अपना, ओ विलेजर कह रहा हूँ, क्रीपर ने जो अपना गेट तोड़ा था ना TOWNHALL का, ये भी रिपेयर हो जाएगा। तो भी फटाफट से गाइस मैं नीचे आ चुका हूँ। ये मैं यहाँ क्या करने आया हूँ भाई, अपना क्राफ्टिंग टेबल कहाँ पर है और मैं आया कहाँ पर हूँ। फिलहाल एक सेकंड रुक जाओ भाई, इसके बहुत गंदी तरह पड़ने वाली है स्पाइडर के पैर पे, और इन सबको मारना जरूरी होता है भाई, अपने पास मेंडिंग है। ओके, तो अभी बस हमें फर्नेस को यहाँ पर रखना है और इसके चारों तरफ हमें इसको रख देना है। और फाइनली गाइस स्मोकर भी बन चुका है। तीन चीजें अपने पास रेडी हो गई है और अब बारी है ग्राइंड स्टोन बनाने की। तो देख लेते हैं आखिरकार वो कैसे बनता है। तो उसको बनाने के लिए हमें दो प्लैंक्स चाहिए, दो स्टिक्स चाहिए और एक स्लैब चाहिए। तो स्लैब तो हमें नॉर्मली यहाँ से मिल जाएगा, बस तीन को हमें कुछ इस तरीके से रखना है। छह स्लैब मिल गए और अब हमें चाहिए होगी स्टिक्स। तो स्टिक्स के लिए ये रखा, ये भी मिल गए। तो लेट्स गो, अब ये इजीली बन जाएगा। तो इस तरीके से ना गाइस याद भी हो जाता है क्या क्या चीज़ें कैसे कैसे बनती है। तो हमें यहाँ पर ये दो को रखना था और बीच में एक ये रखना था ना बस, अ, अ, नहीं गलत है शायद से। ओके लेट्स गो गाइस, इसको भी हमने बना लिया। तो अपने पास गाइस अभी चार और आइटम हो चुके हैं और अभी एक रह रहा है, उसका नाम सी से कुछ होता था, एक मिनट रुक जाओ। हाँ तो गाइस उसका नाम कॉल्ड्रॉन होता है, वो लेदर वर्क के लिए यूज होता है और ये तो गाइस नॉर्मली आयरन से ही बन जाता है। तो चलो गाइस एक दो तीन चार पांच आइटम अपने पास ये हो गए और मेरे हिसाब से गाइस अभी सब कुछ हो चुका है जहां तक मुझे लग रहा है। कार्टोग्राफी टेबल तो अपने पास है ही ना। हाँ मेरे पास कार्टोग्राफर तो सीधी सी बात है, ये देखो कार्टोग्राफी टेबल भी है, स्मिथिंग टेबल भी है और ओके यार, सब कुछ है जहाँ तक मुझे लग रहा है। तो चलो, अभी ना फ़िलहाल गाइस जल्दी से चलकर हम लोग ने एक छोटा सा फार्म भी बना देते हैं, ताकि मैं इन विलेजेस को ब्रीड भी करा पाऊँ और थोड़ी बहुत यार टॉर्चेस चाहिए होगी। एक मिनट रुक जाओ, यहाँ पर यार कोल मेरे हिसाब से सारा खत्म हो गया है। ओके। तो गाइस यार देखो अभी ना फ़िलहाल रात हो रही है और अपनी कासल के बाहर की तरफ़ में ना काफ़ी सारे मॉब्स स्पॉन हो रखे हैं। तो अभी ना जल्दी से हम लोग चलते हैं उनकी तबाही मचाने के लिए। पीछे की तरफ़ में कुछ मॉब्स हैं, उनको तो मैंने मार के अपनी पिकेक्स को थोड़ा बहुत रिपेयर कर लिया है। बट मुझे ना ऐसा लगता नहीं कि जब हम लोग इसे इस हैंड में नहीं लेते ना, तब तक इसकी एचपी ज़्यादा बढ़ती नहीं है। तो अभी फटाफट से ना गाइस मैं इनको बहुत गंदी तरह मारने वाला हूँ। भाई काफ़ी सारे स्केलेटन्स मेरे को इधर नज़र आ रहे हैं और इसको तो बेचारे को मैंने ऊपर नीचे उतरने ही नहीं दिया मतलब। और आओ बेटा, आप सबके गंदी तरह पड़ेगी। ओ भाई भाई भाई, मेरे को मारेगा। ओके स्पाइडर भी गई। स्वॉर्ड निकाल लेता हूँ गाइस स्वॉर्ड से इनके बहुत गंदी पड़ेगी। एक और दो। ओ ओ, इस ये वाला दूसरा कहाँ से टपक गया? एक मिनट गाइस दोनों के अभी बजाना पड़ेगा। तो चलो गाइस लास्ट नाइट में थोड़े बहुत मॉब्स मार के एक्सपी कलेक्ट करके सो गया था और अभी ना फ़िलहाल मैं सोकर उठ चुका हूँ और सुबह हो चुकी है और शायद से बाहर बारिश हो रही थी, अभी बंद हो चुकी है और मैंने लास्ट नाइट अपना ये जो TOWNHALL है इसको भी रिपेयर कर दिया था। तो अभी ना फटाफट से गाइस एक काम करते हैं, जल्दी से ना विलेजर्स को अंदर मूव कराते हैं, क्योंकि यार देखो जो मेरे को फार्म बनाना है ना तो मैं सोच रहा हूँ कि ना जल्दबाजी के चक्कर में ना छोटा मोटा फार्म नहीं बनाएँगे ऑटोमेटिक फार्म बनाएँगे एकदम बड़ा सा। और यार ये वुड से टूटने वाली चीज़ है, एक तो हेस्ट लगा हुआ है, तोड़ना क्या चाहता हूँ टूट क्या जाता है। तो भी यहाँ पर जितना भी सामान है ना इन विलेजर्स का, सारा का सारा तोड़ कर लेकर चलते हैं। भाई भाई भाई, देख रहे हो, मतलब मैं तोड़ क्या रहा हूँ, टूट क्या रहा है। चलो कोई नहीं, जल्दी से तोड़ते हैं सारा। तो चलो गाइस अभी ना फ़िलहाल इस तरफ़ में जितने भी वर्क स्टेशन थे ना, वो तो मैंने सारे के सारे तोड़ दिए हैं और बाकी यहाँ से जितने भी बेड्स हैं उन सबको भी तोड़ के मैं कलेक्ट कर लेता हूँ। और बाकी जो फालतू का सामान है इसको सारा भी मुझे फेंकना पड़ेगा। भाई साहब ये वाला जो गोलम है ना भाई, एकदम पूरा ही चूरन है। इसके बगल में आकर ना एक मतलब कि ज़ोंबी विलेजर को मार रहा है और ये खड़े होकर देख रहा था, बट कोई नहीं, वो तो सही है, मैंने बचा लिया। लेकिन वो वाला जो विलेजर है ना वो भागकर उस साइड पर गया था। तो जहाँ तक मुझे लग रहा है इधर भी ज़ोंबी, ओके ठीक है, अभी मैंने इसका वर्क स्टेशन तोड़ दिया और ये इधर आकर देखो भाई साहब, इसको क्या कहते हैं, एक सेकंड रुक जाओ, मैं इनका नाम भूल गया। हाँ, इसके ये बन गया क्लैरिक बन गया ब्रूइंग स्टैंड से, बट तेरी ऐसी की तैसी, तेरा ब्रूइंग स्टैंड भी मैं अभी तोड़ कर ले जाने वाला हूँ, क्योंकि गाइस अभी मेरे को पूरा का पूरा जो भी मतलब वर्क स्टेशन है सारे के सारे वहाँ रखने हैं अपने नए वाले TOWNHALL में। तो अभी फटाफट से गाइस इसको लेकर चलते हैं, सारा सामान कलेक्ट हो चुका है, जल्दी से हम लोग चलते हैं। तो ओके गाइस अभी ना फिलहाल मैं भागता भागता अपने नए वाले TOWNHALL में आ चुका हूँ। अब जैसे ही गाइस मैं यहाँ पर इनका सारा का सारा सामान रखूँगा ना, मतलब इनके वर्क स्टेशन रखूंगा, ये ऑटोमेटिकली इधर आ जाएंगे, मुझे कोई ऐसे बोट वोट रख के लाने की जरूरत नहीं है। तो एक काम करते हैं, अभी ना फिलहाल के लिए मैं इसको यहीं पर रख देता हूँ, बाद में ना गाइस इसको जब हम इधर का गेट बना देंगे ना उसके बाद एकदम सही ढंग से रखेंगे। अभी फिलहाल इनको इनका घर बता दे कौन सा है, उसके बाद हम आगे का काम करेंगे। ये ले बेटा तू भी यहाँ आ जा। और ये रहा अपना स्मोकर, मुझे ना पहले टेस्ट करने हैं आखिरकार कितने टाइप के हम लोग यहाँ पर बना चुके हैं। तो ये रहा अपना आ, क्या कहते हैं इसको, हाँ इसका नाम होता है ग्रैंड स्टोन, तो इसको भी मैंने यहाँ पर रख दिया। बाकी अपने पास काफ़ी सारे ब्लास्ट फर्नेस है, तो इसको भी हम लोग यहाँ पर रख डालते हैं। और दो लूम पड़े हैं मेरे पास जो कि मुझे नहीं मालूम ये किस काम आते हैं, बट फिर भी इसको हम लोग यहाँ पर रख देते हैं। बाकी काफ़ी सारे लैक्टन है, तो इसको भी हम लोग यहाँ पर रख देते हैं। भाई साहब अभी ये जो TOWNHALL है ना गाइस, इसके अंदर विलेजर्स में इतने ज़्यादा भर दूंगा ना, कम से कम 20-30 विलेजर्स यहाँ पर आराम से होंगे और उनकी सिक्योरिटी भी एकदम अच्छे से करनी है। तो ये देखो भाई स्टोन कटर भी रख दिया। और अभी शायद से ओके एक ये ब्रूइंग स्टैंड रहा था, तो एक बार मैं काउंट करता हूँ, 1 2 3 Four five six seven eight nine ten eleven. तो टोटल मेरे पास इस टाइम पर गाइस इलेवन टाइप्स के मतलब कि जितने भी वर्क स्टेशन है हो चुके हैं। अभी ना जल्दी से चलकर मैं इनका नीचे बेड भी लगा देता हूँ ताकि जब भी रात हो ये सीधा नीचे आकर सो जाएं। और मुझे ना गाइस यहाँ पर टॉर्चेज अच्छे से लगानी पड़ेगी ताकि इधर ना कोई भी मतलब मॉब स्पॉन ना हो। तो सबसे पहले ये करते हैं, उसके बाद ना गाइस हम लोग यहाँ पर फॉरेस्ट भी बनाएंगे और एकदम बड़ा सा ना गाइस ऑटोमेटिक फार्म भी बना देंगे। और साथ ही शीप फार्म, काउ फार्म, मुर्गी फार्म सब कुछ बनने वाला है गाइस यहाँ पर, टेंशन मत करो। ये जो बस पीछे का एक बारी माउंटेन है ना, इसको एक दिन बैठ के मैं आराम से तोड़ूंगा टीएनटी लगाकर ताकि जल्दी से जल्दी काम अपना हो पाए। अभी फिलहाल के लिए जल्दी से हम लोग इस कैरेट को खाते हैं और अभी बेड्स भी नीचे लगाने हैं। मैं पीछे इसलिए आया हूँ क्योंकि मेरे को थोड़ा बहुत खाना चाहिए भाई, पता चला खाने की कमी पड़ी हुई है। और एक काम करता हूँ गाइस, यहाँ से ना आयरन भी लेकर चलता हूँ और वहाँ पर अपने लिए भी गाइस मैं क्राफ्टिंग टेबल, आयरन यार इतना सारा था मेरे पास, ओके इसके अंदर होगा नहीं इसके, ओके तो देखो भाई यहाँ पर कितना सारा आयरन पड़ा हुआ है। अभी जल्दी से सारा आयरन मैं इसलिए कलेक्ट कर रहा हूँ क्योंकि अभी मैं गोलेम बनाने वाला हूँ भाई बहुत सारे। तो गोलेम बनाने से पहले गाइस मेरे को यहाँ पर आयरन के ब्लॉक्स बनाने पड़ेंगे। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल यहाँ पर से मैंने काफी सारे ब्लॉक ऑफ आयरन बना लिए हैं ताकि मैं काफी सारे आयरन गोलेम भी इधर बना पाऊँ। फिलहाल मेरे को ना इधर थोड़ी बहुत लेड भी लेकर आनी चाहिए थी ताकि मतलब कि जो आयरन गोलेम है ना उनको मैं बांध के रख सकूँ, वो ज्यादा दूर ना चले जाए भाई ज़ॉम्बीज को मारते हुए। पता चला वो दूर चले गए और ज़ॉम्बीज अंदर घुस कर आ गए और गोलेम के साथ स्कैम हो जाए। तो वैसे गोलेम मेरे सबसे गेट खोल के तो नहीं जा पाएंगे, तो उसको ना गाइस यहीं पर हम लोग बनाते हैं। मेरे पास काफ़ी सारे पंपकिन भी हैं तो उसको भी हम लोग यहाँ पर रखते हैं। तो एक, उसके बाद हमें ऊपर दो, तीन, चार, तो सारे के सारे गाइस एक ही साथ में बनाऊंगा, ठीक है। मैं काफ़ी दिनों बाद गाइस एक गोलेम बनाने जा रहा हूँ भाई, मेरे को जरूरत ही नहीं पड़ती थी इन सब चीज़ों की। और ये आपस में टच है तो कहीं ऐसा ना हो कि बने ना। हाँ मुझे पता था ये नहीं बनेगा क्योंकि ये एकदम बिल्कुल पास पास मैंने रख दिया ना। वैसे अब तो बन जाना चाहिए, एक मिनट रुको पहले से तोड़ता हूँ। और अच्छा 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 गाइस इसके अंदर हमें शायद से ना ओ ओ ओ एक मिस्टेक तो मैंने करी थी। तो अभी ये जो पंपकिन है ना इसके अंदर गाइस मुझे उससे मतलब कि क्या कहते हैं उसको, पंपकिन की मतलब यार आई वगैरह बनानी पड़ेगी। तो उसके लिए गाइस मेरे को अपना एक आयरन से काम हो जाएगा, ये चाहिए होगा, ठीक है। शेयर्स, शेयर्स के थ्रू अपना काम हो जाएगा। तो पहले इन पंपकिन को हम लोग यहाँ पर रखते हैं। ओ भाई भाई अंदर कहाँ से आ गया ये? हेलो भाई यार क्या ही बंदे हैं यार ये स्केलेटन, इतने ज़्यादा यहाँ पर मैंने ये लैंटर्न्स लगा रखे हैं लेकिन यार ये फिर भी बाज नहीं आते, यहीं पर स्पॉन होते ही रहते हैं। चलो कोई नहीं, अभी फिलहाल यहाँ पर खाना वाना खाकर मैंने अपनी हेल्थ दोबारा से बढ़ा लिया है। अभी ये जो जितने भी पंपकिन है ना इसको मैं कन्वर्ट कर दे, इसको क्या कहते हैं यार जब ये आई बन जाती है तो पता नहीं इसे क्या कहते हैं। अभी दोबारा से कलेक्ट करता हूँ तो हमें इसका नाम पता चलेगा। Let's go, एक दो तीन चार पाँच। ओके तो गाइस अभी फटाफट से हम लोग चलते हैं दोबारा से इन पंपकिन को लगाने के लिए। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल मैंने अपने नॉर्मल पंपकिन्स को कार्व पंपकिन में कन्वर्ट कर लिया और यहाँ से ना गाइस मैंने काफी सारे प्रिज्मेरिन ब्रिक्स भी कलेक्ट कर लिया है और वो किस लिए करे वो मैं आपको भी आगे चलकर दिखाता हूँ। बट सबसे पहले हम लोग ना यहाँ पर अपने VILLAGERS की प्रोटेक्शन के लिए आ, मतलब आयरन गोलम बना लेते तो एक बन गया, ये दूसरा बन गया, और वैसे मेरे हिसाब से दो बहुत हैं, और जो बाकी है उनको मैं नीचे वाले फ्लोर पर बनाता हूँ, वो ज़्यादा बेटर रहेगा। और यहाँ पर ना गाइस ये वाले जो ब्लॉक्स हैं अभी मैं इनको तोड़ने वाला हूँ, रुको। तो जल्दी से ये वाले जो नीचे के दो लेयर है ना, इसको मैं तोड़ देता हूँ, क्योंकि मैंने कहा था ना कि इससे मैं इसकी जो लुक है उसको काफ़ी ज़्यादा बढ़िया कर सकता हूँ। और अब देखना भाई यहाँ पर क्या ही लुक आने वाली है, एकदम पूरा पानी वाली लुक आएगी। तो ओके गाइस, जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो, फाइनली तुम्हारे भाई ने जो बेस है ना इसकी लुक कितनी ज़्यादा बढ़िया कर दिया है। मैंने कहा था ना जैसे यहाँ पर मैं दो ब्लॉक्स का काम नीचे करूंगा उसके बाद इसकी लुक पूरी चेंज होने वाली है। फिलहाल अभी जो टॉप है उसको भी हम लोग चेंज करेंगे, बट उससे पहले ना गाइस यहाँ पर मैं बेड्स रख देता हूँ ताकि जो विलेजर्स हैं वो रात होती ही नीचे आ जाए। वैसे जहाँ तक मुझे लग रहा है ना बाहर रात हो चुकी है, बेड अभी थोड़े बहुत कम है। जब हम लोग फार्म बना लेंगे ना, जब काफ़ी सारे विलेजर्स अपने पास हो जाएंगे, तब मैं यहाँ पर थोड़े बहुत ना बेड्स बढ़ा दूंगा। और वैसे रात हो चुकी है और अपने विलेजर्स कहाँ चले गए? हेलो भाई, वो वहां पर क्या कर रहे हैं? पागल हैं क्या अभी? अच्छा एक सेकेंड यार, वहां पर इनका बेड वेड, अबे यार पागल होकर तुम्हारा बेड उधर है, ये इधर क्या करने आ रहे हैं भाई? इनकी यादाश्त खराब हो गई है क्या, या फिर अंदर और बेड्स पड़े हुए हैं? कुछ ना कुछ तो गाइस गड़बड़। यार मैंने यहाँ से सारे बेड हटा दिए हैं, ये लोग फिर भी यहाँ पर क्या करने आ रहे हैं, मेरे को ये नहीं समझ आ रहा। भाई रात हो चुकी है, अभी ज़ोंबी ज़ोंबीज पीछे पड़ेंगे, ये भागते हुए जाएंगे। एक मिनट गाइस, मेरे पास ना एक मस्त आइडिया है, एक बेड मेरे को ना यहाँ पर लेकर आना पड़ेगा। भाई मुझे नहीं पता अभी मैं इनको अंदर कैसे ले जाऊंगा, लेकिन हाँ इनको बाहर अगर हैं तो इनको जिंदा रखना पड़ेगा। अपने गोलेम को देखो कहाँ चढ़ चढ़ के बैठे हुए हैं। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल मैं वापस से नीचे आ चुका हूँ बेड्स लेने के लिए। भाई मुझे नहीं पता ये लोग अंडरग्राउंड कैसे आने वाले हैं। इस बेड को ना लेकर चलता हूँ धीरे धीरे, क्या पता वो इसको फॉलो करते करते यहाँ पर आ जाए, क्योंकि रात हो रही है और रात को उनको सोने को चाहिए। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल मैं बेड लेकर इन तीनों के पास आ चुका हूँ। यहाँ पर लाकर मैंने बेड रख दिया और एक दो ने देख लिया वो, और वो लोग धीरे धीरे ना गाइस इस बेड के क्लोज आ रहे हैं। जैसे ही वो लोग आएंगे ना मैं इस बेड को तोड़, ओ भाई साहब एक तो आके सो भी गया, और ये ना अपनी वुडन वाले तीनों को आ जाने दो गाइस। अभी ना तीनों को मैं अंदर लेकर जाने वाला हूँ। इतने चूरन है भाई साहब, यहाँ पर बेड रखे, आ जाओ आ जाओ जल्दी आओ, ये रहा बेड भाई साहब। तो गाइस यार देखो ये है सबसे बेस्ट ट्रिक विलेजर्स को मूव कराने की। बस हाँ थोड़ा बहुत ना आपको मतलब मॉब से ध्यान रखना पड़ेगा। ये दोनों बेचारे खड़े होकर देख रहे थे और जो तीसरा वाला विलेजर है वो यहाँ आके सो गया। तो बस अभी मैं इसी तरीके से बेड रखता हुआ जाऊंगा और धीरे धीरे करके इनको अंदर तक ले जाऊंगा। तो ओके गाइस जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो अभी ना फिलहाल तीनों विलेजर्स कैसे एक एक करके ना मेरे पीछे आ रहे हैं। मैं इनके आगे बस बेड रख दे रहा हूँ और ये लोग भागते हुए आ रहे हैं बेड के पीछे पीछे। भाई माइनक्राफ्ट में ना यही बात मेरे को सबसे ज्यादा बढ़िया लगती है। ओ भाई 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 आतंकवादी आ गए, तेरी ऐसे की तैसे, भाग यहाँ से, इसको बंद करो। तो गाइस यार देखो अभी ना फिलहाल लास्ट टाइम ना इधर एक विलेजर खड़ा हुआ था, बट जैसे ही इधर मॉब्स आए थे ना वो भागकर पता नहीं कहाँ चला गया, मेरे को नजर ही नहीं आ रहा है। वापस तो वो नहीं जाने वाला क्योंकि वहां पर भी बेड्स नहीं है, शायद से कहीं वो अंदर तो नहीं। अबे यार अंदर भी नहीं, अंदर सिर्फ और सिर्फ एक ही विलेजर है भाई, यहाँ पर दो आए थे। एक सेकंड एक सेकंड प्लीज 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 भाई बहुत ज्यादा दिख। ओके तो नीचे एक विलेजर है भाई, ये क्या ही सीन है यार, मतलब कि एक विलेजर पता नहीं कहाँ पर चला गया, बट अच्छी बात है दो विलेजर है तो ठीक है। हम लोग ब्रीडिंग करवा कर इनकी जो पॉपुलेशन है वो बढ़ा सकते हैं। फिलहाल अभी ना जल्दी से अंदर यहाँ पर मैं टॉर्चेस लगा देता हूँ ताकि यहाँ पर कोई स्पॉन ना हो। वैसे मैं इधर लैंटर्न लगाने वाला हूँ बट टेम्परेरी लगा देते हैं ताकि इधर बिल्कुल भी मॉब्स स्पॉन ना हो। तो चलो गाइस अभी ना फिलहाल मैंने नीचे वाले रूम को और साथ ही इस ऊपर वाले फ्लोर को भी पूरा का पूरा ग्लो कर दिया टॉर्चेस लगाकर। बट अभी ना मुझे ये नहीं समझ आ रहा कि आखिरकार अपना वो वाला विलेजर गया कहाँ पर। बट जहाँ तक मुझे पता है वो मरा नहीं होगा, शायद से दिन होते ही वो वापस आ जाएगा अपने वर्क स्टेशन पर। बट फिर भी एक बार ही थोड़ा बहुत मैं उसे ना इधर उधर ढूंढ लूंगा, अगर मिलेगा तो बेड लगाकर मैं इधर ले आऊंगा। वैसे यहाँ पर मैंने एक बेड रखा था, हो सकता है वो यहाँ पर हो, नहीं भाई इधर बेड खाली पड़ा हो। ओ ये रहा, ये रहा, ये रहा। ओके भाई पता नहीं मुझे कहाँ से आया, बट कोई नहीं, अभी फिलहाल इसे सो जाने देते हैं। नेक्स्ट डे अपना ये जब वहां पर जाएगा तो इसका बेड भी हम लोग वहां पर लगा देंगे। तो चलो गाइस आज की इस वाली वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी हो तो फटाफट से इस वीडियो को जाकर लाइक कर देना। और हाँ, अगर अभी भी कोई वर्क स्टेशन रह रहा है ना तो मुझे कमेंट में जाकर जरूर बताना कि वो कौन सा है। वैसे जहां तक मुझे लगता है ना अब हमारे पास हर टाइप्स के विलेजर होने वाले हैं, मतलब ग्यारह विलेजर्स वो भी अलग अलग काम करने वाले हैं, तो बहुत ज्यादा बढ़िया सीन रहेगा। तो नेक्स्ट एपिसोड में हम लोग एकदम बढ़िया तरीके से ब्रीडिंग व्रीडिंग करवा के एक बढ़िया सा फार्म बना के पोटैटो का इनकी जो जनसंख्या है पूरी बढ़ा देंगे, तो बहुत ज्यादा मजा आने वाला है। और हाँ यार, जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना, मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो एंड मेरे से बात करने के लिए आप लोग मेरा डिस्कॉर्ड सर्वर भी ज्वाइन कर सकते हो। इंस्टाग्राम एंड डिस्कॉर्ड दोनों का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो आज के इस वाली वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Good bye.